Hello friends, welcome to my YouTube channel. Chapter 1 real number से example2 करेंगे। Show that every positive even integer is of the form 2q। आपको शो करना है कि कोई भी पॉजिटिव इवन इंटीजर 2q की फॉर्म का होता है and that every positive odd integer is of the form 2q plus 1, और कोई भी positive odd integer 2q plus 1 की फॉर्म का होता है, where q is some integer, जहां पे q कोई इंटीजर होता है। अब यहां पे बात कर रहा है इंटीजर्स की। इंटीजर्स होते हैं हमारे 1, 2, 3, 4। पॉजिटिव कह रहा है ना, तो मैं पॉजिटिव ही ले रहा हूं। और यहां पे फिर कहता है कि इवन इंटीजर जो है वो 2q की फॉर्म के होते हैं। पहले से प्रैक्टिकली समझिए, यहां पे 2 एक इवन नंबर है। अगर 2 को मैं डिवाइड करता हूं 2 से, तो ये हो गया है 2 वन ज़ार 2 और रिमाइंडर आ गया है 0। तो ये जो 2 है इसकी फॉर्म हो गई है 2 इंटू वन प्लस 0, यानी सिर्फ 2 इंटू वन। तो 2 की फॉर्म हो गई है 2 इंटू वन, और 1 यहाँ पे क्या है, ये q for quotient है। यहाँ ये जो q देख रहे हैं ना आप, ये q for quotient ही होता है। तो ये एक इवन नंबर था, तो इवन नंबर जो है ये 2q की फॉर्म का बन गया, क्योंकि यहाँ पे रिमाइंडर तो कुछ आएगा नहीं। अगर किसी इवन नंबर को हम 2 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर तो कुछ आएगा नहीं। तो जो भी नंबर होगा, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर होगा, जब उसे हम 2 से डिवाइड करेंगे तो वो 2q की फॉर्म का होगा। 4 को देखिए, यहाँ पे अगर मैं 4 को 2 से डिवाइड करता हूँ तो 2 टू ज़ार हो गया है 4, यहाँ भी रिमाइंडर 0 हो गया है। तो यहाँ पे 4 को मैं लिख सकता हूँ 2 इंटू टू, टू टू ज़ार फोर और प्लस ये 0, और यहाँ पे 2 तो है इसका ये क्वोशेंट, तो ये वाला जो 2 है ना ये क्वोशेंट है और 2 इसकी फॉर्म है, 2 की फॉर्म में हमें दिखाना है। तो ये जो 4 है ये भी 2q की फॉर्म का हो गया। तो यही चीज हमें इसके अंदर प्रूफ करके दिखानी है, शो करके दिखानी है कि कोई भी even integer, positive even integer 2q की फॉर्म का ही होता है। और दूसरी बात इसमें यह भी शो करनी है कि कोई भी पॉजिटिव ऑड इंटीजर उसकी फॉर्म 2q plus 1 होगी। अब इसका भी एग्जाम्पल देख लीजिए न्यूमेरिकली यहीं पे। लेट सपोज ये 1 है, इस 1 को जब मैं 2 से डिवाइड करता हूं तो 2 जीरो आर 0 और ये आ गया है यहां पे 0, तो 1 आ गया है रिमाइंडर। अब मैं इसे 2q की फॉर्म में लिखता हूं, तो 1 को मैं लिखूंगा 2 इंटू ज़ीरो प्लस 1, तो 1 is equal to 2 और ये जो 0 है ये यहां पे क्वोशेंट है, तो 2 इंटू 0 Two into zero, two zero jar zero और ये वन आ गया, तो ये जीरो यहाँ पे क्यू है और ये प्लस और ये वन, यानी अगर मैं किसी भी ऑड नंबर को, ऑड इंटीजर को टू से डिवाइड करता हूं ना, तो वो इस फॉर्म का आएगा जहां पे क्यू भी एक इंटीजर है। अब अगर मैं थ्री लेता हूं और थ्री को मैं टू से डिवाइड करता हूं तो थ्री टू वन ज़ार टू हो गया और रिमाइंडर आ गया है वन। तो थ्री को मैं कैसे लिख सकता हूं कि टू इंटू वन और ये प्लस ये वन, टू वन ज़ार टू प्लस वन, और यहाँ पे टू की फॉर्म तो हमें दिखानी ही है बुक के अंदर, और ये जो वन है ये क्वोशेंट है और आगे प्लस वन ये रिमाइंडर। ये मैंने थ्री को इस तरह से टू क्यू प्लस वन की फॉर्म में लिया है। आप कोई भी नंबर उठा लेना, कोई भी पॉजिटिव इवन नंबर अगर आप लोगे और उसे टू से डिवाइड करोगे तो हमेशा ये टू क्यू फॉर्म ही बनेगी। और अगर आप कोई भी पॉजिटिव ऑड नंबर लोगे, कोई भी पॉजिटिव ऑड नंबर ले लेना और उसे आप टू से डिवाइड करना, तो लास्ट में टू क्यू प्लस वन की ही फॉर्म बनेगी, टू क्यू प्लस वन की फॉर्म बन जाएगी। ये ये चीज़ हमको यहाँ पे यूक्लिड्स डिवीजन लीमा को यूज करके ये जो है उसको हमें यहाँ शो करना है। चलिए इसे शो करते हैं। तो let a be any positive integer, मैं कोई भी पॉजिटिव इंटीजर ए मान लेता हूं, जैसे मैंने पीछे अभी वन टू थ्री फोर लिए, ऐसे मैं कोई ए मान लेता हूं। तो let a be any positive integer, कोई भी पॉजिटिव इंटीजर है वो ए है, and b is equal to two. ये फॉर्म होती है ना, a is equal to b q plus r, यानी कि रिमाइंडर। जब मैंने a मान लिया तो यहाँ पे जो मेरा b होगा वो टू होगा, क्योंकि बुक वाला यहाँ पे टू फॉर्म चाहता है, टू क्यू की फॉर्म चाहता है, तो b मेरा टू होगा। अब b to हो गया, then by Euclid's division algorithm, तो यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम के अकॉर्डिंग यहां पे कौन चीज क्या क्या होगी, ये जो a है ये बराबर होगा टू क्यू प्लस आर के। यही तो होता है यूक्लिड डिवीजन एल्गोरिथम कि कोई भी नंबर आपका टू क्यू प्लस आर की फॉर्म का होता है। अब यहां पे जो क्यू है, क्यू क्या क्या हो सकता है, क्यू आपका हो सकता है जीरो हो सकता है, वन हो सकता है, टू हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, क्वोशेंट आपका कुछ भी हो सकता है, कोई भी क्वोशेंट आ सकता है। तो हम इसे ऐसे लिख सकते हैं कि क्यू जो है बड़ा होगा और बराबर होगा ज़ीरो से। ज़ीरो हो सकता है, ज़ीरो से बड़ा कुछ भी हो सकता है कोशेंट में। और रिमाइंडर क्या क्या पॉसिबल हो सकते हैं? देखिए जब आप टेबल ही टू का चला रहे हैं, जब टू का टेबल आप चला रहे हैं तो रिमाइंडर या तो ज़ीरो हो सकता है या वन हो सकता है, कभी भी रिमाइंडर टेबल से बड़ा तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पे जो रिमाइंडर होगा ये आपका पॉसिबल ज़ीरो हो सकता है या फिर वन हो सकता है, ये दो ही हो सकते हैं। अब इन्हीं को यूज करके हम इसकी फॉर्म बनाते हैं। तो जब हम ने कहा है कि a is equal to two Q plus R की फॉर्म का होगा और टेबल इसमें टू का चल रहा है, तो a बराबर होगा two q plus zero, zero remainder आ सकता है, या फिर a is equal to two q plus one, या फिर वन आ सकता है, जीरो आ सकता है, वन आ सकता है, इससे बड़ा तो कोई रिमाइंडर आ ही नहीं सकता। अब यहां पे आप देखोगे कि जब टेबल टू का चल रहा है, ये टू का टेबल चल रहा है और पीछे रिमाइंडर जीरो आया है, that means किसी चीज को आपने टू से डिवाइड किया है और रिमाइंडर आ गया है जीरो। तो जब किसी चीज को आपने टू से डिवाइड किया है और रिमाइंडर जीरो आ गया है तो वो ऑफ कोर्स यहाँ जो चीज होगी वो इवन ही होगी। तो ये जो है ये इवन है। अगर आप किसी चीज को, किसी नंबर को आप टू से डिवाइड कर रहे हैं और रिमाइंडर में वन आ गया है तो वो क्या होगी, वो ऑड होगी। जैसे कि थ्री है, टू वन ज़ार टू, रिमाइंडर आ गया ना वन, तो रिमाइंडर वन जब आएगा तो वो ऑड होगी। तो ये जो फॉर्म है ये ऑड की है। बस सवाल तो यहीं पे समझ में आ गया, यहीं तक का क्वेश्चन है, लेकिन लैंग्वेज में इसमें थोड़ा सा लिखना पड़ेगा। जैसे मैंने आपको यहाँ पे ये समझा दिया ना कि रिमाइंडर जीरो आया तो ये इवन होगा, रिमाइंडर वन आया तो ये ऑड होगा। अब इसको आपको लिख के दिखाना है। If A is of the form two Q, अगर ए आपका टू क्यू की फॉर्म का है, then it is even integer, तो फिर ये इवन इंटीजर होगा। यहाँ पे ए टू क्यू की तो फॉर्म का है, जीरो को आप नेग्लेक्ट कर दीजिए, तो ये जो चीज़ है ये टू क्यू ही तो है। और दूसरी ये बात लिखनी है आपको, and if A is of the form of two Q plus one then it is an odd integer. बस यही चीज़ आपको इसके अंदर इस तरह से लिख के शो करनी थी। एग्जाम्पल खत्म, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।